जै जै मात अदे मित्रो बहुत बहुत स्वागत हैं आज मैं आपको ऐसा अचुक और तिव्य प्रयोग बताऊंगा इसमें आपको बहुत जादा कुछ नियम का पराण नहीं करने बहुत छोटा सा प्रयोग हो भी सोने से पहले लेकिन याद रखिएगा गलत उद्यसे से इसे ना करें क्योंकि इस प्रयोग को करने के बाद जिस विक्ति के लिए आप मन में विचार लाएंगे भावना लाएंगे वह चाह इस्तरी हो या पुरुस हो आपके प्रेम बंधन में बंध जाएगा और आपसे चाह कर भी वह पीछा नहीं छुड़ा सकता वह आपके पीछे भागेगी पीछे चलेगी होता क्या है पहले ध्यान से सुनियेगा और वीडियो को अधा तक देखिये नहीं तो फिर आपको समझ में आयगा नहीं आधा दूरा करेंगे तो कि हर चीज को जानना ज़री है अर्थात यहा है कि जब आप सोने के समय जब आपका निंद आने ही वाला हो उस समय आप जब प्रयोग करेंगे तो याद रखिए इस दुनिया में एक अटल सत्य है जो हमारे सिद्धों ने माना है वेद पुरान हर चीज में यह चीजों को बखान किया गया है कि वरतमान सास्वत सत्य है वरतमान में आप जो चीजों को अनभाव करेंगे जो लोगों का वहम है कि वहां बहुत है पिसाच है अगर वहां पे आप मन में भी वह कलपना कलने कि यहां पे वाके में बहुत है पिसाच है या महसूस करना सुरू कर दे तो एक दिन वहां आपको दीखी जाएगा और अगर आपका मन समानने से है तो वह चीज कभी आपके समन प्रगाठी नहीं होगा, कहने कार्थिया है कि व्यक्ति का ध्यान से सुनिएगा, व्यक्ति का अनुभाव जो महसूस करता है वह सास्वत सत्य है और वह घटित होना अनिवार है वह भविश्य में घटित हो ही जाता है चाहिब कोई भी चीज को महसूस करें, तो ध्यान से सुने इस प्रयोग को कैसे करना है सोने की वक्त जिस भी व्यक्ति को आप चाहते हैं, अपना बनाना उसे यह महसूस करना है अपने अंदर कि वह आपके साथ है, आपके पास है कुछ समय का प्रयोग है लेकिन याद रखिएगा, मन विचार को सिर्फ सोने के पहले ही इसे करना है, दिन भरी से अपने उपर हावी होने नहीं देना है क्योंकि आप एक अलग तरह के जो चीजे हैं उसे महसूस करेंगे या कुछ समय बाद सत्त में गटित हो जाएगा तो जब आप उसे धीरी धीरी अपने अंदर अपने पास महसूस करना शुरू कर देंगे तो कुछ समय में ही देखेंगे या ऐसा कार्य करना शुरू कर देगा कि जो व्यक्ति है जिसे आप बेपना प्यार करते हैं वह आपको मिल जाएगा और यह प्रमाणित भी है इसे सिद्धों ने भी सिद्ध किया है कि आप जो भी चीज को बहुत ज़्यादा सिर्फ सोचने तक की बात इन लोगों ने बताई है कि सोचने बस चीजें नहीं मिलती याद रखिएगा सोचना बस अनिवार नहीं सोचना उससे आगे की जो चीज होती हुआ है महसूस करना उससे पूर्ण रूप से महसूस करना जिस भी चीज को यहाँ पे सिर्फ आपको अपने प्रेमी प्रेमी का के लिए करना है और ऐसा करना है कि वह आपके पास है आपके अंदर है ऐसा अनुभाव हो